Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.
क्यों नहीं दे रहा अनुज श्रुति को Closer? क्यों रखा हुआ है उसे अंधेरे में? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। आज की कड़ी देख के अनुज से मुझे डिसअपॉइंटमेंट हुई श्रुति वाले मैटर को लेके। श्रुति जो बहुत ही चिंता में थी कि दोनों चले कहाँ गए, आध्या और अनुज रात को ऐसे चले गए, कहाँ गए मुझे बताया नहीं, फोन भी नहीं लिया वगैरह वगैरह। जैसे एक मदर चिंतित होती है, जैसे एक वाइफ चिंतित होती है, और उसकी चिंता जायज है क्योंकि चार सालों से इनका रिश्ता कुछ ऐसा ही रहा होगा जो इनके अभी प्रेजेंट को देख के हम अंदाजा लगा सकते हैं। तो जब ये लोग आते हैं तो कैसे बिहेव करते हैं हम सब ने देखा। तो बात करते हैं इसके ऊपर। पहले वही निवेदन, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। अनुज और आद्या वापस आते हैं और सामने श्रुति को पाते हैं। दोनों के बीच में क्या बातचीत हुई है, बहुत टेंशन बिल्टअप हुई है और आद्या को पहली बार अनुज ने डांटा है। ये वो आद्या है जो श्रुति के बिना सांस नहीं लेती है, जिसको श्रुति ही चाहिए, श्रु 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 करती है। उसने एक बार भी श्रुति को सॉरी नहीं बोला। वैसे वो सब कुछ मैनेज कर लेती है, एक बार भी सॉरी नहीं बोला कि हम आपको बता के नहीं गए, I am very sorry Shru, क्योंकि वो टेंशन में दिख रही थी, सामने खड़ी थी। वो अपने तेवर दिखा के आद्या अपने कमरे में चली गई। अब बचे अनुज। अनुज को श्रुति ने दो तीन लाइंस में काफी कुछ पूछा, भाई क्या चल रहा है मुझे भी तो बताओ, ऐसा तो पहले कभी हुआ नहीं है, फोन भी नहीं था, हुआ क्या है ऐसा? मगर अनुज ने क्या कहा आगे, गुड नाइट, और अनुज भी चला गया। क्या वहां पे श्रुति के सवालों का जवाब देना अनुज का फर्ज नहीं था? अनुज जो खुद अनुपमा से Closer मांगता घूम रहा है कि मुझे अनुपमा से सवाल पूछने हैं, Closer चाहिए, वो अपने ही घर में एक लड़की को किस बात के लिए अंधेरे में रख रहा है? क्या उसको अभी अनुपमा से राइट रॉन्ग, सच झूठ, Closer या फिर ओपन का पता चलेगा, फिर वो श्रुति को Closer या ओपन बोलेगा? क्या इसलिए लटका के रखा हुआ है? यहाँ पे एक बड़ी ही आ, किसी ने शेयर किया था, एक बात याद आ गई कि कोई किसी से आ, मांग रहा था, कुछ मांग रहा था, तो उसने उसको दे दिया, उसने एक हाथ आगे बढ़ाया और उसने उसको जो भी था खाने के लिए वो दे दिया। अब वो मिल गया उसको, तो उसने सोचा कि चलो कुछ और भी ले लेता हूँ, एक बार और मांग के देखता हूँ। उसने ये वाला हाथ अपने पीछे कर लिया और ये वाला हाथ आगे कर दिया कि मुझे और चाहिए। जब उसने ये वाला हाथ आगे किया तो इंसान जो दे रहा था उसने पहचान लिया कि ये तो मैंने पहले तुमको दिया है, बाकी लोगों को लेने दो। और इतने में पीछे वाले हाथ में जो खाना था वो पीछे से कुत्ता खा के चला गया। ना इस हाथ में कुछ रहा ना इस हाथ में कुछ रहा। क्या अनुज उस तरह की स्थिति में है?
क्योंकि अभी की डेट में जिस तरह आज की episode में अनुज ने श्रुति को ट्रीट किया है और आगे भी करेगा, श्रुति को अंधेरे में रखेगा, उसको नहीं बताएगा कि क्या चल रहा है, तो ये बात बार बार अनुज के लिए हमारे दिमाग में आएगी ही आएगी कि वो क्यों ये वेट कर रहा है कि मुझे अनु से क्लोजर चाहिए, फिर मैं श्रुति को क्लोजर दूंगा। सिर्फ अगर आध्या के लिए ही श्रुति चाहिए तो वो भी श्रुति को बिल्कुल क्लियर करो भाई, ये शादी में सिर्फ तुम्हें आध्या की मां बन के ही जीना है, मेरी वाइफ बन के तुम जी नहीं सकती हो। क्यों एक लड़की से खेल खेल रहा है? अपने इमोशंस का बोझ क्यों किसी और पे डालना? क्या अनुपमा ने अपने इमोशंस का बोझ किसी तीसरे पे डाला है? तो अनुज ऐसा क्यों कर रहा है? मुझे ये बात से बकायदा डिसअपॉइंटमेंट पहले भी हुई थी, अभी भी हो रही है कि कम से कम एक लड़की को क्लियर कट बताओ भाई चल क्या रहा है लाइफ में। और पिछले चार साल से वो लड़की तुम लोगों की सेवा कर रही है, तुम्हारे पैनिक अटैक्स दोनों बाप बेटे के झेल रही है, प्यार करती है तुमसे, सबसे बड़ी बात। प्यार नहीं करते हो समझ में आता है, एक कंसर्न तो है ना, तो उस कंसर्न के लिए ही उसको बोलो भाई कि ये चल रहा है, बाकी उसको डिसाइड करने दो, उसको आगे चलना है नहीं चलना, आद्या की मां बनना है नहीं बनना, let her decide. उसको बताओ तो सही, उसको क्यों अंधेरे में रखा हुआ है, दो उसको क्लोजर। तो मुझे आज सच में जो लगा वो मैंने आपके साथ शेयर किया है, बाकी आप लोग अपनी फीडबैक में बताइएगा कि क्या आपको भी ऐसा लगा, तो दीजिएगा फीडबैक और देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.